जन्दगी में गल्तियां कौन नहीं करता है, सब करते हैं, मैंने भी किया है, बड़ी बड़ी गल्तियां, लेकिन मेरी सबसे बड़ी गल्ती थी, कि मैंने अपनी पांच साल की छोटी सी बच्ची को अपने से दूर जाने नहीं है, अपने से अलग होने नहीं है, ना जाने कौ कौन सी अकड कौन सी घमण में था मैं कि अपनी ही बेटी को नहीं रूख पाया लेकिन पत्नी के जाने के बाद मैं अकेला पड़ गया सब अकड ठिका निया भी मेरी पिर क्या अपनी सारी अकर्ड सारा गमन साइड में रपकर सीध अपनी बेटी के पास गया और माफी बंगी मेरी गलती की बहुत सजा भुगती मेरी संबू ने तुब देखें अरे बड़े उतार चलाव देखें उसमें पनी जिन्दगी में सिर्फ मेरी मज़े से जब हो घड़ से गई थी तब आई शबत मुझा एडिया नहीं था कि आओ साहिब संपता और अपढ़ना के साथ इसम दोकानियों जजा वेवार करेंगे आज भी अपनी दलती हो सोचता हूँ तो बहुत दुख होता है तो क्या करेंगे अब जो बीद गई उसे तो मैं बदल नहीं सकता लेकिन जो बचीवी जिन्दगी है उसे सुधाने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ अब ही मैं खुश हूँ अपने मोख्ष का आजूबा बन कर रहा हूँ सारा दिन वो मेरे साथ रहता हैускे इतने सालों भात भी अपने अजूबा को भूला नहीं है याद वर वर याद है उसे अजूबा ये अजूबा वो अजूबा याँ ये सुनो नको मेरे बिह न रहना ही पता और भी नहीं रह पता अछimas या बाढ़ आ ए जब मैं बूट पहनता हूँ उसे पता चल जाता है कि अब अर्जूबा के साथ सेर करने जाने का समय हो गया है तो भाग कर जाकर अपने जुदे पहन लेता है और तयार हो जाता है सेर के लिए अब तो बस हर रोज एक ही सपना देखता हूँ कि अपनी बेटी संफू के लिए तो मैंने जिन्दगी में कुछ किया नहीं पर अपने इस नाटू को मैं घूप बढ़ा हूँ और लिखा हूँगा इसे बहुत बड़ा कलेक्टर बना हूँगा और कुशिश करूँगा कि मेरा नाटू अपने अजोबा से अच्छा ही सीखे अच्छे संसकार सीखे बस हम अपनी बचूई जिन्दगी अपनी संफू और मोक्ष के साथ ही बढ़ाना चाते हूँगा अरे दिवा मैं तो भूल गया मुझे मोक्ष को डाक्टर के पास ले जाना है टीका लगवाने को वो तैयार होके राह देखता होगा नहीं जामा तो पूरे घर को सरको उठा देगा बुरा मान जाएगा चलता हूँ